हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में बनाएंगे Santa Claus की कैप। इसके लिए मैंने कपड़ा लिया है, यहाँ पर 18 इंच है और यहाँ पर लिया है 11 इंच। तो यहाँ पर आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं। इस कपड़े को इस तरह फोल्ड करना है और फिर से फोल्ड करना है चार फोल्ड में। और ये फोल्डेड साइड है, ये ओपन है और यहाँ से पौना इंच पे निशान लगाना है और ये कॉर्नर है और ये कॉर्नर है, यहाँ पर ऐसे लाइन लगा देनी है। इसके बाद सीधी लाइन लगा देंगे और यहाँ से शेप दे देनी है यहाँ तक राउंड में। और शेप देने के बाद इसी तरह से इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये कटिंग जब तक हो रही है, ये वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर करें। अब यहाँ से इस तरह से इसको सिल देना है। सिलने के बाद यहाँ पर अब इस कपड़े को सीधा कर लेंगे। कॉर्नर को अच्छे से निकाल लेना है यहाँ पर कैंची की हेल्प से। एक कपड़ा लेना है वाइट कलर का, डबल में है ये कपड़ा। यहाँ से लिया है मैंने अढ़ाई इंच और यहाँ पर इसके बराबर लेना है। तो यहाँ पर इस तरह भी माप सकते हैं, जैसे यहाँ पर हमारा आठ इंच आया है, आधा इंच हम सिलाई के लिए रख लेंगे और इस तरह माप के भी यहाँ पर ले सकते हैं। अब इस कपड़े को इस तरह से खोलना है और यहाँ पर डबल कर लेना है और यहाँ पर लगा देनी है सिलाई। सिलाई लगने के बाद इसे इस तरह फोल्ड कर लेना है, कपड़ा डबल हो जाएगा। अब इसके बराबर हो गया है। अब यहाँ पर इस कैप वाले कपड़े को इसके अंदर इस तरह रखना है और ये मैंने इस तरह सेट कर लिया है। अब ये दोनों की सिलाई है, इनको इस तरह इकट्ठा करके यहाँ पर पिन लगा देनी है। बाकी भी पिन लगा लेंगे। अब इस कपड़े को इस तरह सेट करके यहाँ पर राउंड में सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगने के बाद अब यहाँ पर कपड़े को इस तरह से टर्न कर देना है। तो यहाँ पर इंटरलॉक वगैरह कर सकते हैं। इसके बाद कॉर्नर में यहाँ पर हमें एक राउंड में लगाना है बना के। तो यहाँ पर मैंने गोल चीज़ को ले लेनी है और इस तरह मार्किंग करके कटिंग कर लेनी है। आधा आधा इंच एक्स्ट्रा रख के इसको कट कर लेंगे। अब यहाँ पर सिलाई लगानी है तो ये दो इंच तक बनेगा और किनारे से हमें सिलाई लगा देनी है। यहाँ पर थोड़ा सा छोड़ लेंगे सीधा करने के लिए। और यहाँ पर कपड़ा हमारा राउंड में है तो इसे हमें यहाँ पर कट्स लगा लेने हैं और यहाँ से इसे सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद अब यहाँ पर रुई डालेंगे इसमें। तो यहाँ से ये रुई मैंने डाल दी है। अब ये कोना बना है कैप का, इसको इसके अंदर रखना है और यहाँ पर कपड़े को सेट करके सिलाई लगा देनी है। तो सिलाई यह मशीन से भी लगा सकते हैं, दो तीन स्टिच लगा के अच्छे से यहाँ पर नोट लगा देनी है। तो यहाँ पर ये हमारा इस तरह से लग गया है। अब देखिए कैप हमारी बनके रेडी हो गई है। किसी भी साइज़ की बना सकते हैं। फोर है अपने हेड का राउंड में माप लेना है तो किसी भी साइज़ की आप बना सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें।